बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं NCERT क्लास 8 की हिंदी की पूरक पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है Bharat Ki Khoj, और इस पुस्तक को लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। इस पुस्तक का तीसरा पाठ है Sindhu Ghati Sabhyata. इस पाठ के अंतर्गत बहुत सारे छोटे-छोटे शीर्षक हैं जिनके अभ्यास प्रश्न हम पहले ही देख चुके हैं। आज जिस शीर्षक के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न हम देखने जा रहे हैं वो है pracheenbharatmeinjeevanaurkarma। तो आइए देखते हैं किन बिंदुओं के अंतर्गत आज हम ये अभ्यास प्रश्न देखेंगे। तो ये अभ्यास प्रश्न होंगे, पहला है बहुविकल्पीय प्रश्नों के रूप में, जिसे आप क्विज भी कह सकते हैं, और दूसरा है प्रश्न एवं उत्तर के रूप में। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला है, दिए गए बहुविकल्पीय प्रश्नों के सही विकल्प पर निशान लगाइए। यहाँ पर आपको एक प्रश्न दिया जाएगा, उससे संबंधित चार विकल्प होंगे। उन चार विकल्पों में से कोई एक विकल्प सही है और उस पर आपको निशान लगाना है। इस वीडियो में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर भी आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो आइए प्रश्नों को पढ़ना शुरू करते हैं। पहला है, जातकों में किनकी समुद्री यात्राओं की कहानी भरी पड़ी है? विकल्प कुछ इस तरह से हैं। क विदेशियों की यात्राओं की कहानियां, ख सौदागरों की यात्राओं की कहानियां, ग अमीर लोगों की यात्राओं की कहानियां, घ साहसिक लोगों की यात्राओं की कहानियां। सही उत्तर है ख सौदागरों की यात्राओं की कहानियां। दूसरा प्रश्न है, भड़ौच से जहाज कहाँ के लिए फारस की खाड़ी को जाया करते थे? विकल्प हैं क मिस्र, ख ब्रिटेन, ग इराक, घ बेबीलोन। सही उत्तर है घ बेबीलोन। तीसरा प्रश्न है, जातक कथाओं के अनुसार समुद्री बेड़े किन शहरों से होते हुए समुद्र की ओर जाते थे? विकल्प हैं क बनारस, पटना, चंपा, ख पटना, कोलकाता, इलाहाबाद, ग इलाहाबाद, दिल्ली, पटना, घ मद्रास, मुंबई, इलाहाबाद। सही उत्तर है क बनारस, पटना, चंपा। चौथा प्रश्न है, पाषाण युग के मिट्टी के बर्तनों में कौन सी लिपि के अक्षर मिले हैं? विकल्प कुछ इस तरह से है, क देवलिपि, ख ब्राह्मी लिपि, ग आर्य लिपि, घ संस्कृत लिपि। सही उत्तर है ख ब्राह्मी लिपि। पांचवा प्रश्न है, कहाँ पर मिले शिलालेखों को अब तक पूरी तरह पढ़ा नहीं जा सका है? विकल्प हैं क दक्षिण भारत क्षेत्र में, ख मोहनजोदड़ो में, ग अफगानिस्तान में, घ मेसोपोटामिया में। सही उत्तर है ख मोहनजोदड़ो में। छठवां प्रश्न है, जो जहाज बनारस, पटना, चंपा से होते हुए समुद्र तक पहुंचते थे वहां से वे किन देशों में जाया करते थे? विकल्प हैं क इराक और ईरान, ख मिस्र और चीन, ग लंका और मलय टापू, घ लंका और अफगानिस्तान। सही उत्तर है ग लंका और मलय टापू। सातवां प्रश्न है, उत्तर पश्चिम में मिले कुछ अन्य लिखित प्रमाण किस लिपि में हैं? विकल्प हैं क देवनागरी लिपि, ख उर्दू लिपि, ग ब्राह्मी लिपि, घ खरोष्टी लिपि। सही उत्तर है घ खरोष्टी लिपि। आठवां प्रश्न है, किस राजा द्वारा लिखे गए लेख ब्राह्मी लिपि में हैं? विकल्प हैं क चंद्रगुप्त, ख कनिष्क, ग मेनांडर, घ अशोक। सही उत्तर है घ अशोक। नौवां प्रश्न है, छठी या सातवीं शताब्दी में संस्कृत भाषा में प्रसिद्ध व्याकरण की रचना किसने की थी? विकल्प हैं क गौतम बुद्ध, ख पाणिनि, ग महावीर, घ सुश्रुत। सही उत्तर है ख पाणिनि। दसवां प्रश्न है, भारत की देवनागरी और अन्य लिपियों की मूल लिपि किसे माना जाता है? विकल्प है क देवलिपि, विकल्प है क देवलिपि को, ख संस्कृत लिपि को, ग ब्राह्मी लिपि को, घ प्राचीन लिपि को। सही उत्तर है ग ब्राह्मी लिपि को। ग्यारहवां प्रश्न है, प्राचीन काल में शिक्षा में तरह तरह के विषयों के अलावा किस तरह का प्रशिक्षण भी शामिल किया जाता था? विकल्प हैं क सैनिक प्रशिक्षण, ख राजकाज चलाने का प्रशिक्षण, ग संगीत व नृत्य का प्रशिक्षण, घ विभिन्न कलाओं का प्रशिक्षण। सही उत्तर है क सैनिक प्रशिक्षण। बारहवां प्रश्न है, महाकाव्य के युग में विश्वविद्यालय प्रायः कहाँ हुआ करते थे? विकल्प हैं क पहाड़ों पर, ख शहर के बीचों बीच, ग गांव में, घ वनों में। सही उत्तर है घ वनों में। तेरहवां प्रश्न है, विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण करते समय विद्यार्थियों के लिए किस तरह का जीवन अनिवार्य था? विकल्प हैं क सैनिक जैसा कठिन जीवन, ख नियमित और ब्रह्मचर्य का जीवन, ग सुख वैभव से भरपूर जीवन, घ किसी भी एक कला के प्रति समर्पित जीवन। सही उत्तर है ख नियमित और ब्रह्मचर्य का जीवन। चौदहवां प्रश्न है, चरक द्वारा किस विषय पर पुस्तक लिखी गई थी? विकल्प हैं क समाज विज्ञान, ख औषधि विज्ञान, ग मानव विज्ञान, घ प्रकृति विज्ञान। सही उत्तर है ख औषधि विज्ञान। पंद्रहवां प्रश्न है, चरक किस राजा के राज दरबार में राजवैद्य थे? विकल्प हैं क अशोक, ख चंद्रगुप्त, ग कनिष्क, घ बिंदुसार। सही उत्तर है क अशोक। सोलहवां प्रश्न है, जानवरों के अस्पताल किस धर्म से प्रभावित होकर बनाए गए थे? विकल्प हैं क जैन धर्म और बौद्ध धर्म, ख ईसाई धर्म और जैन धर्म, ग इस्लाम धर्म और बौद्ध धर्म, घ हिंदू धर्म और ईसाई धर्म। सही उत्तर है क जैन धर्म और बौद्ध धर्म। सत्रहवां प्रश्न है, प्राचीन काल में घावों के जीवाणुओं को कैसे मारा जाता था? विकल्प हैं क मंत्र उच्चारण से, ख जड़ी बूटी लगाकर, ग उस भाग को काटकर अलग करके, घ जड़ी बूटी जलाकर उसके धुएं से। सही उत्तर है घ जड़ी बूटी जलाकर उसके धुएं से। अठारहवां प्रश्न है, शल्य चिकित्सा पर किसने पुस्तक लिखी थी? विकल्प हैं क सुश्रुत, ख पाणिनि, ग चरक, घ इनमें से कोई नहीं।
सही उत्तर है क सुश्रुत। उन्नीसवां प्रश्न है, पूर्व दिशा में किसके आने से बहुत पहले भारत और यूनान के बीच संपर्क हो चुका था? विकल्प हैं क कुषाण, ख सिकंदर, ग मौर्य साम्राज्य, घ गुप्त साम्राज्य। सही उत्तर है ख सिकंदर। बीसवां प्रश्न है, भारत में औषध विज्ञान के जनक किनको माना जाता है? विकल्प है क पाणिनि, ख धन्वंतरी, ग ऋषि मुनि, घ राजवैद्य। सही उत्तर है ख धन्वंतरी। इक्कीसवां प्रश्न है, वन शिक्षालयों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को कौन आकर्षित करते थे? विकल्प हैं क उनके मित्र, ख लोकप्रिय अध्यापक, ग वहां का वातावरण, घ पढ़ाए जाने वाले विषय। सही उत्तर है ख लोकप्रिय अध्यापक। बाईसवां प्रश्न है, तक्षशिला विश्वविद्यालय बौद्ध काल में किस ज्ञान का केंद्र माना गया? विकल्प हैं क कला के ज्ञान का, ख बौद्ध ज्ञान का, ग चिकित्सा ज्ञान का, घ सामाजिक ज्ञान का। सही उत्तर है ख बौद्ध ज्ञान का। तेईसवां प्रश्न है, उत्तर पश्चिम में पेशावर के पास प्राचीन और प्रसिद्ध विश्वविद्यालय का क्या नाम था? विकल्प हैं क शिक्षा आश्रम, ख ज्ञान भूमि, ग ज्ञानेश्वरम, घ तक्षशिला। सही उत्तर है घ तक्षशिला। चौबीसवां प्रश्न है, बुद्ध से पहले तक्षशिला किस शिक्षा पद्धति का विश्वविद्यालय था? विकल्प हैं क ब्राह्मण शिक्षा पद्धति, ख क्षत्रिय शिक्षा पद्धति, ग सैन्य शिक्षा पद्धति, घ विज्ञान शिक्षा पद्धति। सही उत्तर है ब्राह्मण शिक्षा पद्धति। पच्चीसवां प्रश्न है, कौन सा शहर हमेशा से शिक्षा का केंद्र रहा है? विकल्प हैं क बनारस, ख इलाहाबाद, ग कानपुर, घ पटना। सही उत्तर है क बनारस। छब्बीसवां प्रश्न है, तक्षशिला के कौन से विद्यालय से पढ़कर निकलने वाले चिकित्सकों की बड़ी कद्र थी? विकल्प हैं क आयुर्विज्ञान विद्यालय, ख अर्थशास्त्र विद्यालय, ग नृत्य संगीत विद्यालय, घ इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है क आयुर्विज्ञान विद्यालय। सत्ताईसवां प्रश्न है, तक्षशिला विशेष रूप से किन विषयों के लिए मशहूर था? विकल्प हैं क इतिहास, विज्ञान और कला, ख पाक कला, मूर्ति कला और इतिहास, ग विज्ञान, चिकित्सा शास्त्र और कला, घ इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ग विज्ञान, चिकित्सा शास्त्र और कला। अट्ठाईसवां प्रश्न है, पाणिनि द्वारा लिखी गई व्याकरण की रचना किस भाषा में थी? विकल्प हैं क अंग्रेजी भाषा, ख हिंदी भाषा, ग उर्दू भाषा, घ संस्कृत भाषा। सही उत्तर है घ संस्कृत भाषा। उनतीसवां प्रश्न है, बुद्ध के समय से पहले का विवरण हमें कहाँ लिखा मिलता है? विकल्प हैं क महाकाव्यों में, ख पवित्र ग्रंथों में, ग जातक कथाओं में, घ ताम्रपत्रों में। सही उत्तर है ग जातक कथाओं में। तीसवां प्रश्न है, किनके बीमार पड़ने पर तक्षशिला में पढ़े हुए चिकित्सकों को ही इलाज के लिए बुलाया जाता था? विकल्प हैं क राजा चंद्रगुप्त के, ख महावीर के, ग बुद्ध के, घ राजा अशोक के। सही उत्तर है ग बुद्ध के। इकतीसवां प्रश्न है, किस चीज से जुड़े लोगों की अलग बस्तियां और गांवों की स्थापना की गई थी? विकल्प है क राजभवन का काम करने वाले लोगों की, ख कृषि कार्य से जुड़े लोगों की, ग दस्तकारी से जुड़े लोगों की, घ सेना से जुड़े लोगों की। सही उत्तर है ग दस्तकारी से जुड़े लोगों की। बत्तीसवां प्रश्न है, जातक कथाओं के लिखे जाने के समय भारत की कौन सी दो प्रधान जातियों का अंतिम रूप से मेल हो रहा था? विकल्प हैं क द्रविड़ और आर्यों का, ख हिंदू और मुसलमानों का, ग द्रविड़ और ईसाइयों का, घ हिंदुओं और ईसाइयों का। सही उत्तर है क द्रविड़ और आर्यों का। तैंतीसवां प्रश्न है, प्राचीन भारत में किसान अपने उत्पाद का कितना भाग राजा को कर के रूप में देते थे? विकल्प हैं क चौथा भाग, ख दसवां भाग, ग छठा भाग, घ पांचवा भाग। सही उत्तर है ग छठा भाग। चौंतीसवां प्रश्न है, अलग-अलग गांव में कलाकार किस उसूल पर काम किया करते थे? विकल्प हैं क सहकारिता के उसूल पर, ख ईमानदारी के उसूल पर, ग अलगाववादिता के उसूल पर, घ एकता के उसूल पर। सही उत्तर है क सहकारिता के उसूल पर। पैंतीसवां प्रश्न है, शासकों की आमदनी का मुख्य जरिया क्या था? विकल्प हैं क खेती, ख युद्ध में जीते गए राज्यों से आमदनी, ग लगान, घ व्यापार। सही उत्तर है ग लगान। तो बच्चों, बहुविकल्पीय प्रश्न यहीं पर खत्म होते हैं। आइए देखते हैं इस शीर्षक से जुड़े कुछ प्रश्न और उत्तर। पहला प्रश्न है, भारत के विश्वविद्यालयों और वहां पढ़ने वाले विद्यार्थियों के बारे में पंडित नेहरू क्या बता रहे हैं? उत्तर है, विश्व प्रसिद्ध विश्वविद्यालय तक्षशिला भारत के उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित था। यहाँ पर विश्व के अलग-अलग देशों से विद्यार्थी पढ़ने आया करते थे। भारत में प्रायः विश्वविद्यालय वनों में स्थित होते थे। यहाँ विद्वानों के द्वारा शिक्षा दी जाती थी। यह विश्वविद्यालय शहरों या कस्बों से ज्यादा दूर नहीं होते थे ताकि विद्यार्थी आराम से यहाँ आ सकें। अलग-अलग विषयों के अलावा यहाँ विद्यार्थियों को सैनिक प्रशिक्षण भी दिया जाता था। वनाश्रमों में रहकर विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करते थे तथा ब्रह्मचर्य नियम का पालन करते थे। प्रश्न दो, प्राचीन काल में भारत में चिकित्सा क्षेत्र में किस तरह का विकास हो रहा था? उत्तर है, अन्य क्षेत्रों की तरह चिकित्सा क्षेत्र में भी प्राचीन काल में भारत लगातार विकास कर रहा था। औषध विज्ञान के जनक धन्वंतरी भारत के ही थे। इसके अलावा महान चिकित्सक चरक ने औषध विज्ञान पर और सुश्रुत द्वारा शल्य चिकित्सा पर पुस्तकें लिखी गई थी। यहाँ के विश्वविद्यालयों में हर तरह का शल्य प्रशिक्षण जैसे अंगों को काटना, ऑपरेशन द्वारा बच्चे का जन्म, मोतियाबिंद का ऑपरेशन भी शामिल था। अतः यह कहना गलत नहीं होगा कि चिकित्सा के क्षेत्र में भी भारत विश्व में अग्रणी था। प्रश्न तीन, प्राचीन काल में गांव की क्या स्थिति थी?
उत्तर है, प्राचीन भारत में गांव लगातार उन्नति कर रहे थे। लोगों का मुख्य व्यवसाय खेती था और पूरे उत्पादन का लगभग छठा भाग कर के रूप में राजा को देना होता था। किसी भी शासन का राजनीतिक और आर्थिक ढांचा गांव के अनुसार ही निर्मित किया जाता था। दस्तकारी के आधार पर भी गांवों को विभाजित किया गया था। जैसे लकड़ी का काम करने वाले कारीगरों को एक गांव में बसाया गया था, वहीं दूसरी ओर लोहे का काम करने वाले लोहारों को अलग गांव दे दिया गया था। यह सभी संगठित होकर कार्य करते थे। प्रश्न चार, भारत की लिपियों के बारे में क्या जानकारी दी गई है? उत्तर है, भारत में लिखने की प्रथा बहुत पुरानी है। भारत की प्राचीन लिपि, जिसे ब्रह्मी लिपि के नाम से जाना जाता है, इसके निरंतर विकास के प्रमाण भी हमें मिलते रहे हैं। पाषाण युग में मिट्टी के पुराने बर्तनों पर ब्राह्मी लिपि के अक्षर मिले हैं। मोहनजोदड़ो के शिलालेख और सम्राट अशोक के शासनकाल के समय के भी लेख प्राप्त हुए हैं। भारत के उत्तर पश्चिम में मिलने वाले कुछ अन्य लेख खरोष्ठी लिपि में हैं। बच्चों, आशा है हिंदी की पूरक पाठ्य पुस्तक Bharat Ki Khoj के तीसरे पाठ के अंतर्गत दिया गया शीर्षक pracheenbharatmeinjeevanaurkarma से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को करने के बाद आप सब इस पाठ को और भलीभांति समझ पाएंगे। NCERT class 8 की पूरक पाठ्य पुस्तक के अन्य पाठों से संबंधित अभ्यास प्रश्न भी हम आगे अवश्य पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.